कि नमस्कार गुडलग टिप्स में आप सभी का स्वागत हैं मैं हूँ अर्फ दर्शकों रूस में लेकर आते हैं आपका अध्यानी के राशी साथ बताएंगे आज क्या नया हुने वाला है आपके दिन में आपके दिन अच्छा होगा साथ ही क्या आप दिलाएगा बताएंग आपकी परिशानी उसे बसने के कुछ आसान से टिप्स आपके इस पसंदीदा कारकरम गुडलग टिप्स में आपकी राशियों पर भी प्रभाव डालेगा तो क्या प्रभाव होगा आपकी राशी पस ग्रहन का और क्या उपाय करने हैं जिससे बच सकते हैं आप ग्रहन के प्रभाव से साथी किन विशेश बातों का खास्त और पर आप सभी को ख्याल रखना है इसे बताने के लिए हमार साथ हमार शूडियो में मौजूद है जाने माने जोतिश चारे पंडित मुके शास्री जी पंडित बहुत बहुत च्वागत है आपका जैशी किष्णा जैमा को हमें खॉल करना है आज का दैनिक राशी फाल क्या कुछ खास लेकर है आप सभी के लिए गुर्लक्टिफ करकम के सभी दश्कों के उपर भगवान शीहरी का, मालक्षमी का, माबा गुला मुखी का आशिरवाद और कपैदस्टी हमेशा बनी रहे आप सभी का कल्यान हो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं साल 2018 के प्रथम कगरास चंद ग्रहन के बारे में जो इस बार मागमास में दिनांक 31 जनवरी सन 2018 बुद्वार यानि मागी पूर्णिमा के दिन पढ़ रहा है लगबाद डेड़ सो साल बाद ऐसा संयोग बना है मागमास की पूर्णिमा हो और उस दिन चंद ग्रहन का योग हो इस चंद ग्रहन का असर संपून भारत में दिखाई देगा ऐसे चंद ग्रहन योग में सनान करना तीर से सनान करना दान करना जब करना पूजा करना बहुत महतु रखता है साइकाल में होने वाला चंद ग्रहन ध्यान से सुनेगा आप सभी दश्यक लोग कहां पर कितना इंपेक्ट आ रहा है वो मैं आपको बताने का प्रयास करूँगा आचे तो साइकाल शाम के समय में होने वाला चंद ग्रहन भारत के जो सुदूर वर्ती पूर्वी भाग है वहाँ पर चंद्रमा उद्य होने के बाद शुरू होकर खग्रास रूप में दिखाई देगा और शेश समस्त भारत में राजस्तान, उत्तरवदेश, पंजाब, धिली उसमें गस्त्रो दे खग्रास चंद ग्रहन, अर्थार्थ ग्रहन लगा हुआ उद्य होगा पूरे भारत वर्ष में चंद ग्रहन का प्रभाव दिखाई देगा आईए सबसे पहले जान लेते हैं 31 जनवरी सन 2018 बुद्धवार के दिन जो चंद ग्रहन लग रहा है, उस चंद ग्रहन में सूतक का समय क्या होगा, सूतक काल क्या होगा तो दोस्तों, सूतक काल जो है वो दिना के 30 जनवरी सन 2018 बुद्धवार को प्राते काल सूर्योदे के साथ ही प्रारंब हो जाएगा हमारे राजस्तान में विशेश तोर पे सूर्योदे के साथ साथ में सूतक लग जाएगा सूतक लग जाने के पश्यात में पोर्णिमा तिथी की कथा पूजन का कारे नहीं हो सकता साथ ही बच्चों, व्रद और रोग्यों को छोड़कर सभी धार्मिक जनों को सूतक काल के अंदर भोजन बनाना भी नहीं है और भोजन करना भी नहीं चाहिए अब आपको सूतक काल से पहले यानि सूर्योदे से पहले यदि आप चाहें क्योंकि पूर्णिमा जो है वो आज रात्री को लग जाएगी तो अगर आप चाहें तो सूर्योदे से पूर्णिमा कथा कर सकते हैं या पूर्णिमा कथा आपको करनी है तो जब ग्रहन काल खत्म हो जाएगा रात को 8 बचकर 41 मिनट में उसके पश्यात अपने तन की शुद्धी करके घर की शुद्धी करके मंदिर की शुद्धी करके भगवान की शुद्धी करके तत पश्यात में आप पूर्णिमा का व्रत कर सकते हैं कथा कर सकते हैं लेकिन सबसे उत्तम सूर्योदे से पूरु करना है भोजन भी बनाना है तो आप सूर्योदे से पूरु भोजन बना के रख लीजे उस भोजन में तुलसी जी का पत्ता डाल दीजे ताकि दिन में अगर बच्चे उस भोजन को खाना चाहे तो बच्चे उस भोजन को ग्रहन कर सकते हैं लेकिन कोशिश करें कि जो भी काम ये करने हैं आपको ये सूरेदे से पूरू करने हैं सूर ब्रह्म मौरत जिसको कहते हैं, ब्रह्म मौरत में की गई पूजा का, तो विशेश लाब मिलता है, तो कल यदि पूर्निमा काथाब करना चाहते हैं, तो ब्रह्म मौरत में करें, अर्थार सूरी दे होने से पहले करें. आईए अब जान लेते हैं चंद ग्रहन के प्रारंब और समाप्तिकाल के बारे में आपके TV स्किन पे भी आएगा चंद ग्रहन जो प्रारंब होगा वो शाम को पांच बचकर अठारा मिनट पर प्रारंब होगा चंद ग्रहन जो है वो शाम को पांच बचकर अठारा मिनट पर प्रारम होगा खगास जो प्रारम होगा वो शाम को छे बचकर बाइस मिनट पर होगा ग्रहन का मध्य काल जो होगा वो रात्री साथ बचे होगा खग्रास्त जो समाप्त होगा वो रात्री 7 बचकर 38 मिनट पर और चंद ग्रहन समाप्त कितनी बज़े होगा जो सबसे इंपॉर्टन चीज है वो है रात्री 8 बचकर 41 मिनट पर तो इस प्रकार शाम को 5 बचकर 18 मिनट से शुरू हुआ चंद ग्रहन जो है वो रात्री को 8 बचकर 41 मिनट तक रहेगा उस ग्रहन समय के दोरान आपको विशेश साबधानी रखनी है आईए अब जान लेते हैं ग्रहन का राशिफल चोकि चंद ग्रहन है साल का प्रथम चंद ग्रहन है तो उसका आपकी राशियों पर क्या असर पड़ेगा बहुत इंपोर्टन चीज़े चुकि ये चंद ग्रहन पुष्य नक्षत्र और अश्लेशा नक्षत्र एवं करक राशी के अंदर हो रहा है तो पुष्य नक्षत्र में जो जन्मे व्यक्ती है अश्लेशा नक्षत्र में जो जन्मे व्यक्ती है और जिन व्यक्तियों के करक राशी है उनके लिए चंद ग्रहन विशेश कस्ट कारी साबित होगा तो विभिन राशियों पर होने वाले चंद ग्रहन के प्रभाव को आज मैं आपको बता रहा हूँ शुरुवात करता हूँ मेश राशी मेश राशी वाले जो हमारे दर्शक है आपके लिए चंद ग्रहन साल का जो प्रथम चंद ग्रहन है उसका असर क्या होगा ये जाल लेते हैं आपको नोकरी के शेत्र में वैवसाय के शेत्र में सफलता मिलेगी कारे स्तल पर आपकी मान प्रतिस्टा में व्रद्धी होगी आजीवका से जुड़े सभी शेत्रों में लाब की प्राप्ती होगी सुयोग ये सु लक्षनों से युक्त जीवन साथी की प्राप्ती होगी स्वास्त का धिहान रखेगा संपत्ती संबंदी समस्याएं हो सकती है ग्रहन काल के दोरान भगवान शिव्ज की उपासना करें ग्रहन के बाद में हरी वस्तूओं का दान अवश्य करें अगरी जो राशी वो है व्रशब राशी व्रशब राशी वाले जो हमारे दर्शक है आपके लिए चंद ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा ये वो जान लेते हैं केरियर में बदलाव के संकेत दिखते हैं नोकरी और व्यपार में तरक्की होगी उनत्ती होगी हाँ अपने डिसिजन्स में विशिष्ट और पे सावधानी रखिएगा अचानक धन लाव होने की भी संभाव ना है चंद ग्रहन काल के अंदर कृष्ण भगवान की उपासना करें ग्रहन के पश्यात में लाल फल का दान अवश्यक है अगली जो राशी वो है मितुन राशी मितुन राशी वाले जो हमारे दर्शक हैं आपके लिए चंद ग्रहन का कितना इंपैक्ट होगा ये जानते हैं चंद ग्रहन का संकेत आपकी राशी पर ये कहता है कि आपको आने वाले समय में financial losses हो सकते हैं and you have to be careful regarding your health क्योंकि mental depression के आप शिकार हो सकते हैं आख और कान नाक गले का विशिश तोर पे आपको ध्यान लखना है चंद ग्रहन का जो असर है डिरेक्टली आपके health को impact कर रहा है चंद ग्रहन काल के अंदर बजरंग बान का पाथ अवश्य करे ग्रहन के पश्यात में सफेद वस्तों का दान अवश्य कीजिए कि साल के प्रथम चंद ग्रहन का आपके उपर कितना असर होगा दुर्घटनाउं और शल्लेचकित्सा यानि आपरेशन के योग बनते हैं So you have to be careful regarding driving एक्सिडेंट से बचना है, शारीरिक कस से समस्या हो सकती है वाहन सावधानी से चलाना है, मुकदमे बाजी से दूर रहना है, विवादों से दूर रहना है चन्द ग्रहन काल में चन्दरमा के मंतर का जाप करना है और ग्रहन खतम होने के पश्चात में काली वस्तों का दान करना है बात करते हैं सिंग राशी वाले जो हमारे दशक है सिंग राशी वाले जो हमारे दशक है उनके लिए चंद ग्रहन क्या संकेत लेकर आये वो भी जान लेते हैं तो सिंग राशी वाले जो हमारे दशक है साल का प्रथम चंद ग्रहन ये संकेत करता है कि आपको financial losses से बचना होगा investment should be very proper ऐसी जगे कहीं पैसा नहीं लगाना है जहां surety नहीं हो and you have to be careful regarding eyes problem आखों की समस्या के उपर थोड़ा आपको विशेश रूप से ध्यान देने की आउशकता है family matters की अगर मैं बात करूं तो परिवारी सदस्यों के बीच में विवादों से आपको बचना है argument बहुत ज़्यादा नहीं होने चाहिए ग्रहन काल जब चल रहा हो चंद ग्रहन का जब समय चल रहा हो तो यथा शक्ति जितना संभा हो हनमान चालिसा का पाठ करें पाठ करने के पश्याद में ग्रहन खतम हो जाने के पश्याद में इसनान आदी से निवरत होकर जूते या छाते का दान अवश्य करें किसी विजलत मत को बात करते हैं कन्या राशी वाले जो हमारे दर्शक है चंद ग्रहन का संकेत आपके लिए क्या कहता है ये जानते हैं आकस्मिक धन लाग हो सकता है लॉटरी लगने की योग बनते हैं हाँ डिसिजन्स में सावधानी रखें इस्पेशली नोकरी से संबंदित जो भी मैटर से आपके साहस में आपके पराक्रम में व्रद्धी होगी छोटी दूरी की यात्रा की संभावना है और भाई बैनों के और सबके रिलिशन्स अच्छे रहेंगे ग्रहन काल में राम रक्षा स्तरोत का पाठ अवश्य कीजिए चंद ग्रहन का जब समय चल रहा हो तो राम रक्षा स्तरोत का पाठ कीजिए और ग्रहन खतम होने के पश्यात इस नानादी से निवरत होने के पश्यात में अन का दान अवश्य कीजिए तो दर्शेकों फिलाल गेल वक्तों चलाइक छूट इस ब्रीक का जल्दा हज़र होते हैं